इसलिए समाज में व्यक्ति को क्या होना चाहिए? नैतिक। नैतिक होने का मुख्य आवश्यकता क्यों है? क्योंकि हमारा जो व्यवहार है वो किसको प्रभावित करता है? दूसरों को। और दूसरों का व्यवहार किसको प्रभावित करता है? वो हमें प्रभावित करता है। आप यहाँ पर आराम से बैठे हो, ras की तैयारी कर रहे हो, यूं नीचे उतरो और एकदम से कोई आदमी आए तेज गाड़ी चलाता हुआ और कर दे तुम्हारा पोस्टिंग दिला दे तो साथ में, ऐसा प्री मेंस इंटरव्यू सब साथ में और उसके साथ में पोस्टिंग और एक साथ ही दिला दे। तो एक व्यक्ति की एक गलती या उसका जो है कुछ समय के लिए, कुछ सेकंडों के लिए उसके दिमाग में क्या चल रहा था, या उस व्यक्ति ने ये सोचा कि मैं थोड़ा तेज गाड़ी चला के उसका जो थ्रिल है वो ले लूं और जीवन में मुझे तो रिस्क चाहिए, तो उसको तो रिस्क चाहिए कि नहीं चाहिए, उसे दूसरों को कईयों को रिस्क दे दिया। रिस्क क्या होता है? जीवन बर्बाद कर दिया लोगों का। तो ऐसा और ऐसा होता है, तो हम आसपास के अंदर ऐसी चीजें जो है वो देखते ही रहते हैं कि परिवार के परिवार बर्बाद हो जाते हैं। अच्छा खासा परिवार ठीक ठाक चल रहा होगा और फिर एकदम से कोई ऐसी घटना होगी और जिसके कारण पूरा परिवार बर्बाद हो गया। तो ये किसके कारण हुआ? उस मतलब अच्छा खासा काम चल रहा था वो किसके कारण खराब हो गया? एक व्यक्ति के व्यवहार के कारण। किसके कारण खराब हुआ ये? एक व्यक्ति के व्यवहार के कारण ऐसा जो है वो हुआ। तो उस दूसरे व्यक्ति का व्यवहार का हमारे ऊपर असर पड़ता है और हमारा जो व्यवहार होता है उसका असर किस पे पड़ता है? उसका दूसरों के ऊपर असर पड़ता है। इसलिए जरूरत है कि इस व्यवहार को रेगुलेट किया जाए। इसलिए जरूरत किस बात की समझी जाती है कि इस व्यवहार को, इस मनुष्य के इस बिहेवियर को रेगुलेट करने की जरूरत है कि हम कैसे <clears throat> जीवन जिएं, एक अच्छा जीवन कैसे जी सकते हैं, एक अच्छा समाज जो उसका निर्माण कैसे कर सकते हैं। हर व्यक्ति ये सोचे कि भाई हम जिस समाज में रह रहे हैं वो आइडियल समाज तो नहीं है, परंतु उसमें और इंप्रूवमेंट जो है वो कैसे किया जा सकता है और इंप्रूवमेंट क्या क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते। तो इसके बारे में जो चिंतन किया जाएगा वो कहां किया जाएगा? वो नीति शास्त्र में किया जाएगा। इससे पहले चिंतन नहीं करेंगे। अपन ने इकोनॉमिक्स पढ़ी, इकोनॉमिक्स में तो सिर्फ ये है कि सब आपका पेट कैसे भरेगा, इकोनॉमी जो है किस बात की जरूरत है? फर्स्ट आवश्यकता तो इकोनॉमी है, पहली आवश्यकता तो इकोनॉमी है कि हम जीवित तो रहें, सर्वाइव तो करें। सर्वाइव करने के बाद में कि मैं पैसे तो कमाऊं, पैसे कमाऊंगा तो मैं सर्वाइव करूंगा, पर मुझे पैसे कमा के करना क्या है, फिर मेरा उसके बाद में व्यवहार जो है वो कैसा होना चाहिए, उसके बाद में मेरे व्यवहार के अंदर क्या परिवर्तन आएंगे, या क्या मैं समाज के लिए पॉजिटिव हूं या समाज के लिए नेगेटिव हूं, और <clears throat> इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके बारे में जो चिंतन किया जाता है वो किसके बारे में कहां चिंतन किया जाता है, वो नीति शास्त्र के अंदर, एथिक्स के अंदर ये बातें जो है वो सोची जाएगी कि हमारे आसपास में लोगों का व्यवहार कैसा है, और जिन लोगों का व्यवहार जैसा भी है तो वो फिर उसके बारे में और चिंतन करेंगे कि एक तो कैसा होना चाहिए, ऐसा नहीं फिर कैसा होना चाहिए तो ऐसे सीधे सीधे जो है प्रवचन दे दिए, चलो साहब हर आदमी को सुबह जल्दी उठना चाहिए, फिर उसको जो है इतने टाइम खाना खाना चाहिए, बड़े बड़ों को ऐसा बोलना चाहिए वैसा बोलना चाहिए, ऐसे नहीं है। ये कोई ऐसा अंधविश्वास नहीं है।
एक तो क्या होता है कि सब धर्म में लिखा हुआ है या किसी किताब में लिख दिया कि ऐसा ऐसा होना चाहिए और हमने उसको वैसे वैसे फॉलो कर लिया, फॉलो कर लिया तो फिर वो वो नीति शास्त्र नहीं है। नीति शास्त्र जो है क्योंकि फिलोसफी का पार्ट है, फिलोसफी का पार्ट है, इसका मतलब कोई भी चीज को एज इट इज एक्सेप्ट नहीं कर लिया जाएगा। उससे पहले क्या किया जाएगा, उस पर चिंतन किया जाएगा, उस पर जो है वो और logical reasoning, positively logical reasoning जो है लगाई जाएगी।